पूरे हुझ्जे में कि खुपनें जो पूरे बेहाते हैं करमचारी एक तार लीपीक एक तार हमारा हक लुग अटार करमचारी मात्र शक्ती पर्यावना सरकाव भारत माता की साथियों सबसे पहले दो माँआप सभी से माफिचाओंगा क्योंकि जिस दिम भी मैं सोनी पताणी की सोचता था सोनी पताणी से पहले कुल्दी पाई और बाकी टीम को पता होता था कि उसी दिन ऐसा कुछ मीटिंग का या कोई और ऐसा शेडूल हो जाता था कि मैं आपरा नहीं पता था लेकिन मैं आप विश्वास दिलाता हूँ कि अभी ये जो बाईचारा स्थापित हुआ है कि लिए विकरांत के कारण या किसी कारण नहीं हुआ क्योंकि अरेक के अंदर ये डस थी कि अमारा शोशड इतने वर्षों से हो रहा है और उसकी नब्स बैथी शार सो और जो तथ्य रखे और जो मेमरेंडम था वही एक नब्स थी जिसने अरेक करमचारी की उसे अंदर से वो आवाज निकाली जिसके बाद उसने करमचारीों ने करमचारीों की बावना ना समस्ते होई हर एक विबाक को एक परिवार का दर्चा दिया इसी कारण से आप देख सकते हो बड़े बड़े आंदोलन होते हैं आज ये आंदोलन की भूमिका ना निबाथते होई एक परिवार की बूमिका निवारा इसलिए यहां पर यह स्ट्रेंथ एक साथ बैठी होई साथियों सबसे बड़ी कामचारी आप ही हमने एक बाईचारी की स्थापित की है उस बाईचारी की जो जाड़ा की घरम सब चीजों से उपर उपकर यह स्थापित हो आए यह सबसे बड़ी जीत है साथियों हमारी और मैं आपको बताना चाहूंगा असलिए अंदोलन की शुरुआत तीसरी मीटिंग के बाद ही हुई है साथियों क्योंकि सरकार ने वो रणनीतियां वो शाम दंड बेद की जिस पर वो विश्वास करते हैं कि मीडिया के सामने मीटिंग के अंदर कुछ ओर और बाहर कुछ ओर क्योंकि अमारे सामने तो मीटिंग में सब चीज़य उन्होंने यह बताई थी क्योंकि पहली मीटिंग के अंदर लेकिन वह बूल गए है कि बही इनके आंदोलन की जो मांग है वह एक मांगना होकर एक तत्थ्यों पर आदारीद एक ऐसी चीज है जिसका शोषण हरेख करमचारी ने पीछे देखा है अभी देखने लग रहा है और आग्ये देखेगा इसलिए वह उन्होंने बूल कर दी कि भूल कर दी ओस जी मोदे ने कि मैं इनके सामने सुआत्पूर्ण वातावर्ण कोई दर्णानात्मक कारवाई नहीं होगी, कोई अनुशाशनात्मक कारवाई नहीं होगी, इस परकार से करमचारियों को, हमको सभी को बुरुसा देते रहें, और बाद में उन्होंने सोचा कि 21 गेम खेलने के बाद मैं इनके होसले तोड़ देता हूँ, क्योंकि सरकार की नीती होती है कि समय को जितना निकाले, ताकि करमचारी के होसले तूटते रहें, सभी समस्ते इस बात को कि हमारा डिपेंडेंसी किस पर हमारे वेतन के उपर डिपेंडेंसी है, और अरे एक गलती उनकी वही पर हुई, जिसके बाद हमने ये समझना शुरू कर दिया, कि सरकार हमें हमारा हाग देने के बजाए जनता को बारे खिलाफ करना शुरू कर रही है, और उसी के तुरुत बाद हमने अगले दिन पुरुशित्तर के अंदर प्रेस कोंफरेंस कर, वो सारे अंचारी की कोई नोभरी नहीं गई, ये सरकार के अतकंडे है, नोपे, नोवर्क, नोपे, या किसी भी परकार के, आप तो पहले से टर्मिनेट के समझके बैठी हो है, इस अंदोलन के अंदर, और आप भी साथियों ये समझके चलो, कि तीसरी मीटिंग के बाद ही हमारा अ डाना जी, डिला कोडिनेटर विक्रम लट्वार जी, हमारे डि-स ओफिस के जोनल कोडिनेटर राजेश खटकट जी, जैदेव जी डेजिरी से अजीत जी हमारे बीजियाई से है, विकास जी, हमारे डि-सि ओफिस के परदाण, सतीश कुमानी जी, miki टीम, सुरज कोर ज बिश्वास दिलाता हूँ इमांतारी के साथ क्योंकि आपके बीच भी हो सारी अपवाएं आती होगी कि उस टेबल के उपर लोग जाकर करमचारी नेता बिख जाते हैं और अपनी डिमांड वो की वो दरी रह जाती है ऐसा होता था साथियों मैं अभी भी आपके सामने का रहा क्योंकि करमचारी हर एक संगठन से जुड़ा होता है ऐसा नहीं कि भाई अमारी डिमांड पूरी ओड़े के बाद उस संगठन के करमचारी को उस सीज का फायदा ने मिलेगा वो सब को फायदा मिलेगा वो ऐसा नहीं कि भी इस कास्टिजम को मिलेगा या इस दरमवाले को म पुलेगा और यही परिवार की बावना उल्दीव बाई विक्रम जी और राजेश राड़ा जी के साथ मिलके अमने शुरू की थी और इसके अंदर आप देख सकते हो किसी भी कारिये के अंदर सकते निश्ठाई मांगारी होती है उसके अंदर प्रकरती भी उसका साथ अब इसाम परता एक दंगो की सामने आ रही है उससे पहले बाड़ गी थी लेकिन साथियों आप देख लो इसहार के अंदर लेलो आप करनाल के अंदर किसी भी डिस्टिक के अंदर लेलो अमारी स्ट्रेंथ हो की वह बढ़ी हो यह साथियों और यह अमारी जीत का पहला कद आपने उसी समय टेबल छोड़ दी थी और काफी ऐसी चीज़ें टेबल पर उनको कई वो चीज़ें माइक पर शोबानी देता लेकिन आपको यह निश्चित करके बताना चाहता हूं कि अपके बार तो पाड़ी भी अपने गर से लेके जाएंगे साथियों और इस बाहिचा तक अनुशाशन नेकता के स्था बैठे रहेंगे ना सरकार ऐसा कोई मोका डूड़ पाएगी कि वहींने किस परकार से हम खदेड दें इंफव कोई आरोफ लगा दें यह अपनी नीतिया अपनाएंगे 140 की 144 दारा की बाकी चीज़ें लेकिन मैंने सरकार को मीडिया के मात्य पर जाएंगी वहां से वह विश्वास गात शुरू हो गया था हमारे साथ लेकिन मैं अभी फिर भी कहा रहा हूं कि यह अंदोलन एक अपनी जायज मान के लिए लड़ रहा है जब आप यह कह रहे हो कि यह डायरी डिस्पैस रिकोर्ड की पर है तो और आप हमारे रसी के औ कि वह तैसिलदार को ही वह काम क्यों करना पड़ रहा है जो गलर करता है आज जंता के सामने सचाई अपड़े आप आने लग रहे हैं साथियो एक डायरी डिस्पैस रिकोर्ड की पर कोई तीन जार करोड का नुकसान नहीं करवा सकता यह जो रख रहे हैं तथ्य सामने के व पड़े बजट कारोणा और करमचारियों को देनी पड़े जाएंगे इसी जो देने होगे हैं लेकिन साथियो माद को विश्वास दिलगता हूं कि मांदारी के साथ सारी की सारी टीम जो भी आपने टीम बना रखी है वह वहां पर आपके जाएज अके लिए खड़ी है आप कोई भी बलीदान गवाया नहीं जाएगा साथियो और मैं आप से वचन देता हूं कि जो भी होगा इमानदारी के साथ आपके समक्ष होगा आप सभी का ये जो बाईचारे का जो आबार है इसको जिंदिगी वर मैं तो कभी उतार नहीं सकता लेकिन आप सभी बढ़ा के दोनन है लेकिन पविशे में हरे करमचारी की वो समस्या को सुझाना है और वो किसी आके लाइए पिर को नहीं सुझाना सुझाना क्यूंकि इस संगठन के अंदर कोई भी ताहूमर परदान नि रहेगा उस पंती में आखरी बैठा वेक्ति भी परदाने है और सबसे आगे भी पिकी एक ना हमारा हर पर्दी चास्टों पर्दी रहेंगे पर्दी चास्टों